बिस्मिल्लाहिर रह्मानी रहीम असलाम अलेकुम और रहमतुल्लाह बढ़कात दहूं मेरी प्यारी दोस्तों आप लोग देख रहें वर्ल इंफो न्यूज दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सब्सक्राइब फिद्र किन लोगों को दिया जा सकता है और किन लोगों को नहीं अल्लाह तबरग ताला ने फर्माए है तो प्यारे दोस्तों बहुत ही खुबसूरत वीडियो है तो आप लोग से गुज़ारी से कि दि वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल वर्ले ही फिरिज को अभी सब्सक्राइब कर लीजे तो आईए दोस्तों सुरू करते हैं इस वीडियो को कर्दारों के लिए और अल्ला पाक की राह में और मुसाफिरों के लिए मुकरर किये गए है शद्कात है अल्ला पाक की तरब से और अल्ला पाक बहुत जानने वाला बड़ी हिम्मत वाली है दोस्तों अल्ला ताला ने शद्कात को नभी या किसी और की हुक्मे पर नहीं बड़ाबर हो, तो उसकी असल हाजत पूरी करने के लायक हो, जैसे रहने के लिए मकान, पहने के लिए कपड़े, खिदमत के लिए हैं। दोस्तो नमबर दो है कर्जदार, दोस्तो कर्जदार हो है, जो कर्ज निकालने के बाद निशाब बाकी न रहे तो फकीर है, अगर्चे उसके पास इतना माल हो कि एक तो क्या करी निसाब हो जाए, दोस्तो नमबर तीन है मिस्कीन दोस्तो मिस्कीन वह है जिसके पास कुछ नहूं यहाद तक की खाने और बदन शिपाने के लिए इसका मोहताज है कि लोगों से सवाल करें ऐसे लोगों को फित्रा ए देना अर्ज़ है अल्ला पाक निव फर्मा है दोस्तो नमबर चार है आमील दोस्तो आमील हुआ है जिसे जकात वसूल करने के लिए मुकरर किया जाता है आमील को शद्काई फित्र नहीं दे सकते दोस्तो पाच्वे नमबर है रिकाव रिकाव उस गुलाम को कहते हैं जिसे मालिक ने यह कह दिया हो कि रुप्या दे दो तुम आजाद हो तो उसे सद्के के रुप्य इसलिए देना है कि अपने आपको आजाद करा सके और गुलामी से अपनी गर्दन रिहा करे नंबर छे है गारी दोस्तो गारीम से मुराद कर्ज़दार है उस पर इतना करजा हो कि उसे निकालने के बाद निसाब बाकी न रहे अगरचे उसका ऑड़ो पर बाकी हो मगर लेते पर कादेर नहों मगर शर्ट यह है कि करददार हासमी नहों. दोस्तों number 7 है फिस्बिल्लाः दोस्तों फिस्बिल्लाः याنि रहे खुडा में खर्चा करने वाला जैसे जिहाद के लिए इल्म दीन पढ़ने या पढ़ाने वालों के लिए या इसीतरह नेक बात में फित्रह लिया जकात खर्च करना फिस्बिल्ला है जबकि बितौर तमलीकों की बगैर तमलीक फित्र या जकात अदान नहीं हो सकता दोस्तो नमबर आठ है एबनु रसबील दोस्तो वह मुसल्मान मुसाफिर जिसके पास माल नहीं रखा फित्र जकात ले सकता है अगरचे इसके घर पर माल मौजूद हो मगर उतना ही ले जिसके हाज़त पूरी हो जाए ज्यादा की जाज़त नहीं इसी तरह मालीकि निजाब के अपना माल किसी को कर्ज दे दिया और कभी वह कर्ज वापस मिलने की कोई उमीद नहीं हो तो वह भी असल हाज़त के लिए फित्रा या जकात ले सकता है तो मेरे प्यारी दोस्तों आप लोग से गुजारिस है की वीडियो देख के दिल से एक लाइक ज़रूर कीजे और आगे ज़्यादा से ज़्यादा सैर कीजे दोस्तों आपके किमती वक्त में से थोड़ा सा किमती वक्त निकाल की इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर कीजे तो ठीक है दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखिए